Hello dear students and parents, ये वीडियो देखने से पहले ये आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, नीचे कमेंट कीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप नए हैं, और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना भूलिएगा नहीं। अब आप अपनी वीडियो देख सकते हैं।
Hello dear students of class 6, आज हम पढ़ने वाले हैं chapter number 6 Mauryan age Chandragupta and emperor Ashoka के बारे में। Social science का चैप्टर नंबर 6 है। सो, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो पहला पैराग्राफ है इसके अंदर कुछ लिखा हुआ है, पर बिफोर रीडिंग this मैं कुछ आपको बताना चाहता हूं अबाउट this lesson. Entirely ये जो लेसन है हिस्ट्री के ऊपर है, किसके बारे में? Mauryan age एक बहुत ही बड़ा एम्पायर था इंडिया में, सबसे बड़ा कहे तो भी चलेगा। सो, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर रहने वाला है, एंड तक देखिएगा प्लीज। चलिए शुरुआत करते हैं पैराग्राफ 1 से। लिखा हुआ है, as it was Sunday, all the children of the society gathered in the playground to play cricket. Bhavya and Jal formed teams. Coin was tossed to decide bowling and batting. Jalp said, heads. The coin fell on the ground. It was heads. So Jalp asked for batting. Hetansh asked, where do we find lion figures on the coin? Bhavya ने explain किया, the lion figure on the coin head, this lion four figures engraved on the huge pillar of Sarnath. And this pillar was built by Emperor Ashoka of Mauryan dynasty. India has recognized it as a national symbol. आप सभी ने ये सिंबल देखा होगा आपके कॉइन के ऊपर, जो मनी करेंसी का कॉइन है, 1 रुपए का कॉइन, 2 रुपए का कॉइन, इसके ऊपर इसका ये सिंबल है। ये हमारा नेशनल एम्बलम भी बन चुका है। सो, यहाँ पर कुछ बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं। क्या कर रहे हैं? कुछ बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं आपस में। और जब वो पता है दो टीम के बीच में जब ऐसा कॉइन किया जाता है टॉस, तो एक लड़का ऐसा टॉस उछालता है और देखता है उसमें हेड आता है। हेड्स मतलब ये जो आपको फिगर दिख रही है अंदर लाइन वाली। तो उससे पूछा यार ये कहां पर दिखी है, ये क्या है, इसका मतलब क्या है? तो वो उसको समझाता है, इसका मतलब है हजारों साल पहले मौर्यन किंग का जो अशोका थे राजा, उन्होंने ये चीज बनाई थी। आप देख सकते हैं ऐसे चार है लाइन चारों तरफ, नीचे आप ये अशोक चक्र देख रहे हैं, कुछ एनिमल्स है। ये सारनाथ में पाया जाता है। बहुत ही बड़ा एक स्तंभ था, पिलर था, उसके ऊपर इसको रखा गया था। सो आजकल ये म्यूजियम में देखने को मिलता है आपको, ठीक है। सो कौन है बच्चों? ये है राजा Ashoka, the great king Ashoka of Mauryan dynasty, जिन्होंने ये पिलर बनाया था। और ये महान किंग होने के कारण आज उन्हीं का ये सिंबल हम as a national emblem यूज कर रहे हैं। तो चलिए और पढ़ते हैं डिटेल में स्टोरी के बारे में। सो, यहां पर मैं शुरू करना चाहता हूं सबसे पहले Chandragupta के बारे में। Chandragupta maurya, गणपति बाप्पा मौर्य नहीं, Chandragupta Maurya, founder of Mauryan dynasty. ये जो मौर्यन डायनेस्टी थी उसका फाउंडर कौन था? वो था Chandragupta Maurya. Chandragupta played the games of kings in his childhood. His skill was noticed by Acharya Vishnugupta and he was trained by him in Shastra and Shastra बोलते हैं। भाई ये जो किंग देख रहे हैं आप Chandragupta maurya, इन्होंने इसकी शुरुआत करी थी मौर्यन डायनेस्टी की, बहुत ही पावरफुल किंग रहे ये। और जब ये छोटे थे तब से ही किंग किंग खेला करते थे, मतलब आपस में कि मैं किंग बनूंगा, मैं किंग बनूंगा, और एक दिन वो किंग बने। किसके कारण? उन्हीं के आचार्य विष्णुगुप्ता ने देखा कि इस बच्चे के अंदर काफी सारी अच्छी क्वालिटीज है एक राजा बनने के लिए। विष्णुगुप्ता ने Chandragupta maurya को ट्रेन किया, शस्त्र सिखाया, लड़ना सिखाया, शास्त्र सिखाया, सब कुछ सिखाया। Chandragupta Maurya with the help of and guidance of Chanakya defeated last emperor of Nanda dynasty. So Chandragupta का एक काफी इंपॉर्टेंट पर्सन था उनके दरबार में, वो थे ये, इनका नाम है चाणक्य। काफी होशियार आदमी, इनके पास इतनी बुद्धि थी कि पूछो मत। Chandragupta maurya के पर्सनल असिस्टेंट समझ लो, अगर Chandragupta maurya को कुछ करना हो तो वो चाणक्य को पूछते कि भाई क्या करूँ आगे, तो इन्हीं की बुद्धि की वजह से नंद डायनेस्टी के राजा को हराया। फिर धीरे धीरे Dhanananda in 321 BC and took the throne of Magadh. So Nanda dynasty के जो राजा थे धनानंद को हराकर Chandragupta maurya ने मगध को कैप्चर कर लिया और मौर्य वंश को स्थापित कर दिया, अपना राज्य शुरू कर दिया। Chandragupta got full benefits of Chanakya skill in the politics and administration. From Arthashastra written by Chanakya, we get information about political, economical and social life of people of that time. Chanakya's diplomatic guidance played a very important role in Chandragupta's achievement. बच्चों आगे ये लिखा है, मगध के राजा बन गए, उन्होंने अपना वंश शुरुआत कर दी। ये चाणक्य इतना बुद्धिमान था कि इसकी बुद्धि Chandragupta maurya ने यूज करी और वो आगे बढ़ते गए। अब ये सारी जानकारी कहां से मिली? तो ये सारी जानकारी मिली इसी बुक से, अर्थशास्त्र, जो चाणक्य ने लिखी थी और बाद में उसको ट्रांसलेट किया गया है अलग-अलग भाषाओं में, क्योंकि चाणक्य खूब होशियार थे और उन्होंने Chandragupta maurya को उनकी डायनेस्टी बढ़ाने में बहुत ही हेल्प करी है। आगे और जानकारी लेंगे हम। चलिए समझते हैं इस दो पैराग्राफ में क्या लिखा है। तो जो पहला पैराग्राफ है इसके अंदर लिखा है Chandragupta कॉन्कर्ड फोर टेरिटरीज। क्या? Chandragupta ने फोर टेरिटरीज, चार अलग-अलग राज्यों को कॉन्कर कर लिया, काबुल, कंधार, हेरात एंड बलूचिस्तान।
आफ्टर डिफीटिंग ग्रीक किंग जिसका नाम था सेलेकस निकाटर को हराया। कौन था ये ग्रीक किंग? ये रहा, इसको हराया chandragupta maurya ने। सो क्या हुआ बाद में? Being impressed by Chandragupta's bravery, wow, Seleucus married his daughter Helena with Chandragupta and sent his ambassador Megasthenes to his court. Wow, ये सेलेकस निकोटर बहुत ही प्रभावित हो गया किससे? हमारे Chandragupta राजा से। इतने प्रभावित हो गए कि इन्होंने अपनी बेटी की शादी, अपनी बेटी हेलेना की शादी इनसे करवा ली और उसके साथ साथ उनका एक खास आदमी मेगास्थीन ग्रीक से डायरेक्ट पाटलिपुत्र, मतलब जहां मगध राज्य था वहां पर भेज दिया। और इसी बंदे ने, मतलब इसी मेगास्थीन ने इस राज्य के बारे में लिखा उसकी बुक में। उसकी बुक का नाम है इंडिका। सो इसी बुक के अंदर से भी हमें काफी सारी जानकारी मिलती है अबाउट मौर्यन डायनेस्टी। आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्या है ये? ये मैप है, बहुत ही इंपॉर्टेंट मैप है। ये पूरा मगध एम्पायर है। जहां जहां पर आप पिंक वाले डॉट्स देख रहे हैं ये सब राज्य कैप्चर कर लिए गए थे by the Mauryan dynasty, Mauryan empire. कैसे कह सकते हैं कि यहां पर वो थे? उसका कारण है ये सारी चीजें मिलना। इसे कहते हैं उस जमाने के प्रूफ। ये अलग-अलग जगहों से पाए गए, ये सारी की सारी चीजें मौर्यन डायनेस्टी की हैं और इंडिया में कई सारी जगहों से इसको पाया गया है। इसके कारण इस सारी चीजों को माना गया है कि मौर्यन डायनेस्टी खूब जगहों पर फैली हुई थी। लगभग 70% ऑफ इंडिया और पूरा पाकिस्तान उसके अंदर था। ध्यान से इस मैप को पढ़िएगा, जहां जहां पर पिंक कलर के डॉट से उस सारी जगहों को नाम को पढ़ लीजिएगा, आपको बहुत ही हेल्प करेगा ये आगे। चलिए आगे बढ़ते हैं इस मैप से। नेक्स्ट पैराग्राफ के ऊपर आ चुके हैं जिसमें लिखा है Chandragupta spent the last time of his life with Jain Muni Bhadrabahu in Shravanabelagola of Mysore, जिसे हम आज कर्नाटका कहते हैं। Chandragupta ने अपना लाइफ का आखिरी वक्त किसके साथ बिताया? उन्हीं के जैन मुनि भद्रबाहु, जो उस जमाने में मैसूर में थे, बेलगोड़ा में। सो, इसके बाद he died, he died in 297 BC। उनकी सारी इंफॉर्मेशन, the description about Chandragupta 24 years rule. Chandragupta Maurya ने 24 साल, लगातार 24 साल इस राज्य पे राज किया और इसकी पूरी जानकारी आपको इस जैन पुराणों में मिलेगी। इसे जैन पुराणास कहते हैं। अलग-अलग भाषाओं में ट्रांसलेट कर दिया गया है। उस जमाने में तो ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखा जाता था। आइए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ में और देखते हैं। The history before establishment of Mauryan dynasty in India is called pre history.
हिस्ट्री में अलग अलग डिपार्टमेंट्स है, जिसमें प्री हिस्ट्री की बात करें तो मौर्यन डायनेस्टी जब एस्टेब्लिशमेंट हुई थी, बराबर, उसके पहले का जो समय था वो प्री हिस्ट्री था। The exact and supporting information of Mauryan dynasty is available from various sources. The Mauryan Empire established by Chandragupta Maurya with the help of Vishnugupta, मतलब Chanakya, it is said to be the first historical empire of India. देखो, उसके पहले मौर्यन डायनेस्टी के पहले काफी सारी चीजें थी, पर उसके बारे में हमारे पास इतने प्रूफ नहीं है जितने प्रूफ हमारे पास मौर्यन डायनेस्टी के हैं। तो मौर्यन डायनेस्टी के पहले का जो समय है उसे प्री हिस्ट्री कहेंगे हम, और इंडिया की जो हिस्ट्री की शुरुआत है वही मौर्यन डायनेस्टी की शुरुआत है। सो चलिए आगे बढ़ते हैं हम अब नीचे वाले पैराग्राफ और टेबल के ऊपर। सो ये सारे सोर्सेस हमको कहाँ से मिले? तो ये सारी इंफॉर्मेशन हमको अलग अलग बुक से मिली है। जो सबसे पहली बुक है ये है अर्थशास्त्र, आचार्य विष्णुगुप्त चाणक्य ने लिखा था, जिसे हम कौटिल्य भी कहते हैं। दूसरी बुक है इंडिका। इंडिका बुक आपको आगे ही मैंने बताया, मेगास्थीन जो आया हुआ था ग्रीक से, उसने लिखा। तीसरी मैं बात करूंगा ये है दीपवंश एंड महावंश, ये दो बुक बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, सो इसके अंदर भी इसके बारे में चर्चा की गई है। और लास्ट वाला है मुद्रा राक्षस, ये एक ड्रामा है, एक कथा है, इसके अंदर भी विशाख दत्त ने लिखा हुआ है डिटेल में। सो ये सारी बुक्स और कई भी सारी बुक्स है जिसके अंदर हमें जानकारी मिलती है mauryan age के बारे में। सो और हम जानकारी लेने वाले हैं आगे, प्लीज बने रहिए वीडियो के ऊपर। ओहो, क्या है ये नेक्स्ट टॉपिक हमारा, ग्रैंड ट्रंक रोड जीटीआर। अब आप लोग सोच रहे होंगे कौन सा है ग्रैंड ट्रंक रोड, तो मैं आपको दिखाना चाहता हूं, लीजिए देखिए, देखिए कितना लंबा रास्ता है। तो इसके बारे में जानना तो बहुत ही जरूरी है भाई। ग्रैंड ट्रंक रोड आज का थोड़ी है, बहुत पुराना है ये। It is the oldest and youngest road in the Asian continent. Wow. So this road was at first constructed at the time of Chandragupta Maurya के जमाने में इसको बनाया गया था। इतना लंबा रोड, वाओ। सो ये रोड कनेक्ट करता था ताम्रलिप्ति विथ तक्षशिला एंड तक्षशिला से लेकर सेंट्रल एशिया। वाओ, कितना लंबा रोड, वो भी उस जमाने में chandragupta maurya के द्वारा बनाया गया। Superb. So at this time this road extended from the Ganges plains to Gandhara. Gandhara मतलब जो यहां पर नहीं है फिलहाल, पाकिस्तान में है। सो, काफी लंबा रोड है ये। The road was rebuilt during the reign of Sher Shah Suri. Wow, किसने? इसने वापस इस रोड को बनाया, इसका नाम है शेर शाह सूरी। इसके बाद ब्रिटिश आए इंडिया में। During the British rule, Dalhousie rebuilt the road from Calcutta to Peshawar. वापस एक और आदमी आया, जब ब्रिटिश हमारे देश में आए तो ब्रिटिश ने इस रोड को कलकत्ता से लेकर पेशावर तक बनाया। और आज इस रोड को हम कौन से नाम से जानते हैं? National highway from Delhi to Kolkata. So ये है पूरी कथा और पूरी history GTR the grand trunk road के बारे में। कैसी लगी आपको जानकारी प्लीज कमेंट में मुझे बताइए।
आगे हम बात करेंगे टॉपिक नंबर टू, क्या है? बिंदुसर। कौन है ये बिंदुसर, मैं आपको डेफिनेटली बताने वाला हूं। Let's read it. After the death of Chandragupta, जब Chandragupta मर चुके थे, his son Bindusara came to the throne of Magadha. इनके मरने के बाद उनका बेटा बिंदुसर ये उनकी जगह पे, उनकी गद्दी पे बैठा। He retained the huge kingdom inherited from father Chandragupta and gifted the same to his son Ashoka. It can be considered as one of his greatest achievement. Wow. Bindusara ने इस राज्य को संभाला और बिंदुसरा के बाद उनके बेटे द ग्रेट किंग अशोका ने इस राज्य को और भी आगे ले गया। क्या लिखा है यहां पर हम पढ़ना चाहेंगे। During the rule of Bindusara, Prince Sushim was appointed governor of Takshashila and Prince Ashoka of Avanti. जब बिंदुसरा थे उनके जो दो बेटे थे, एक था सुशीम और दूसरा बेटा था अशोका, दोनों को काम दिया गया था। तक्षशिला में गवर्नमेंट के तौर पे सुशीम को बोला गया था और दूसरी सिटी थी उनकी अवंती, वहां पर अशोका को गवर्नर बना दिया था बिंदुसरा ने। Sushim failed to control the rebellion in Takshashila during his time. Wow, इन दोनों में से ये जो उनके एक बेटे थे जिसका नाम था सुशीम, वो फेल्ड हो गए, वो अपना राज्य बराबर से चला नहीं पाए। जबकि अशोका की बात की जाए तो वो सक्सेसफुली रिबेलियन रहे, अपने पापा की तरह अशोका भी अपने राज्य को चलाने में सफल रहे। Bindusara did not conquer any new territory during his reign. Bindusara ने अपने पापा के बाद ऐसी कोई और राज्य अपने वश में नहीं किया अपने हिसाब से, मतलब अपने तरीके से। But maintain friendly relations with Greek kings. He reigned on the throne of Magadha for about 25 years. Wow, काफी लंबा समय। देखो जिस तरीके से हमारे Chandragupta ने 24 साल राज किया और काफी सारे राज्यों को कॉन्कर किया, उसी तरीके से बिंदुसर ने नहीं किया। बिंदुसर ने 25 इयर्स राज किया, लेकिन कोई और राज्य को अपने अंडर में लेकर नहीं आया, सबके साथ अच्छे संबंध बनाए रखे थे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। थर्ड जो हमारी हम बात करने वाले हैं वो है द Emperor Ashoka. 273 बीसी से लेकर 232 बीसी तक राज किया। After the death of father Bindusara, जैसे ही बिंदुसर की डेथ हो गई उनका बेटा अशोका ने गद्दी को संभाल लिया। Ashoka had clashes with his elder brother Sushim. क्या हुआ बाद, उसका दूसरा भाई था आपको पता है सुशीम, उसके साथ अच्छा व्यवहार मतलब अच्छा व्यवहार मतलब दोनों की बनती नहीं थी ये इसका, क्योंकि इसका ये जो भाई था वो स्टेप ब्रदर था, सगा भाई नहीं था। सो इसके कारण he came to power but his coronation was done after 4 years. उसके पिताजी के बाद वो पावर में आ चुका था, लेकिन राज्य अभिषेक 4 साल के बाद हुआ as a king of Pataliputra. State का नया कैपिटल बन चुका था पाटलिपुत्र शहर, जहां पर किंग अशोका फाइनली किंग बन गया मौर्यन डायनेस्टी का।
फिर हुआ क्या, After the coronation, Ashoka increased the royal inheritance inherited from his father. According to this stone inscription, his empire extended from Kandahar and Peshawar on the northwestern border. So, coronation के बाद अब अशोका ने तो Chandragupta maurya की तरह अपना जो राज्य था उसको फैलाने लगा। वो जीतता गया, जीतता गया और बाकी सारे राज्य उसके अंडर में आते गए। मैं आपको मैप पे दिखाना चाहूंगा, ये रहा मैप, जिसमें भी जितना ये ब्राउन वाला एरिया दिख रहे हैं वो सब अंडर मौर्यन डायनेस्टी था। जिसमें अगर हम देखने जाएं सबसे पहले इस तरफ तो कंधार, कंधार के बाद अगर यहाँ पर देखने कपिल वस्तु जो नेपाल में है, इसके बाद हम इस तरफ बात करें वेस्ट में गुजरात है, गिरनार, सौराष्ट्र, और यहाँ पर देखने जाए साउथ की तरफ कलिंगा। सो ये देखिए कहां से कहां तक ये फैले हुए थे। कौन? The great king Ashoka, और ये उनका मौर्यन डायनेस्टी। देखा आपने मैप को ध्यान से। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे होता है बैटल। बैटल मतलब युद्ध होता है, किसके बीच में? The between the Kalinga and Ashoka's reversal. मतलब एक शहर था, मैं आपको बताना चाहता हूं, देख लीजिए इसमें। इसमें आप लोग ध्यान से देखेंगे यहां पर है मगध, पाटलिपुत्र, किसका शहर है? कैपिटल ऑफ किंग अशोका, और बाजू में एक दूसरा राज्य था कलिंगा। अब कलिंगा को कैप्चर करना था अशोका को, तो उसके लिए वो लोग मान नहीं रहे थे, तो अशोका ने जाहिर कर दिया कि भाई मैं युद्ध करने वाला हूं। Kalinga situated in the neighbourhood of Magadh was a part of Magadh empire at the time of Nand king. जब नंद किंग थे बराबर, तब कलिंगा मगध का ही पार्ट था, बट जब मगध मौर्य के अंडर में आया तो कलिंगा अलग हो चुका था। But after establishment of Mauryan empire it became independent. Ashoka, who wished to make Kalinga a part of Magadh empire again, declared war on King Jayant of Kalinga in the 8th year of his coronation. Ashoka was victorious in this war. हुआ क्या, ध्यान देना बच्चों, हुआ यूं कि कलिंगा मौर्यन एम्पायर बनने से पहले वो नंद डायनेस्टी के पास था, और नंद डायनेस्टी पूरा मगध एम्पायर लेके बैठे हुए थे, और मगध के अंदर कलिंगा भी था। पर जब ये मौर्यन के हाथ में आया तब ये इंडिपेंडेंट बन चुका था। कौन? कलिंगा। कलिंगा इंडिपेंडेंट सिटी बन चुका था, या शहर कह लो या स्टेट कह लो। अशोका की ये इच्छा रह गई, जब नंद डायनेस्टी थी तब ये उसका पार्ट था, तो अब भी होना चाहिए। तो उसने क्या बोला कि आप लोग सीधे सीधे मान जाओ और हमारे अंडर में खाली आ जाओ, आपको जैसे रहना है रहो, नो इश्यूज, पर आप लोग मगध के अंदर कहलाओगे। तो वो लोग नहीं माने, तो इसीलिए अशोका ने वॉर कर दी और वॉर में वो जीत भी गया। फिर हुआ क्या, यहां पर बहुत ही बहुत ही इमोशनल मैसेज है। After achieving victory in the war, Ashoka saw gloom and sorrow everywhere in the battlefield as well as in the city. Seeing loss of life and property in the war and crying women and children, his joy over victory of Kalinga was lost.
His peace of mind was lost. Ashoka's heart was filled with feeling of remorse and regret over the war. He understood the futility of war and Kalinga war became the final war of his life. Buddhist monk Upagupta taught him to renounce his weapons and take up the scriptures. By adopting Buddhism, Ashoka became a religious man from a diplomatic man. Wow! इस युद्ध ने तो इसकी जिंदगी बदल दी। देखिए मैं आपको दिखाता हूं, वेट कीजिए, देखिए इस वीडियो को। ये उसका लास्ट युद्ध है। ये लास्ट युद्ध में होता क्या है, ये लास्ट युद्ध में ग्रेट अशोका सबको हरा देता है, लगभग एक लाख लोगों को मारकर। फिर वो जब इस जगह की हालत देखता है तो वो बेचारा रो पड़ता है कि मैंने ये क्या कर दिया, इतनी सारी माओ को, लड़कियों को विधवा कर दिया मैंने। वो बहुत ही दुखी हो गया इस सीन से, इतना दुखी हो गया, इतना दुखी हो गया कि उसने अपनी लाइफ में युद्ध करना ही छोड़ दिया और ये उसका लास्ट युद्ध हो गया। तब से उसने युद्ध करना और मारना छोड़ दिया। अशोका का हृदय परिवर्तन हो गया। फिर अशोका बुद्धिज्म स्प्रेड करने लगा, अच्छा राजा बन गया, अब युद्ध नहीं करता है, ना किसी को मारता है, और अपना लाइफस्टाइल ही पूरा बदल दिया। काफी सारे बुद्धिस्ट टेम्पल बनाए, आप देख सकते हैं, सांची स्तूपा बनाए और पूरे देश में शांति फैलाने का प्रचार किया। ये थे great Ashoka, the king Ashoka of Mauryan dynasty. So बच्चों, ये सारी चीजें वो सारी बुक्स में और अशोका जहां पर रहते थे वहां पर कुछ चीजें हैं वहां पर लिखी हैं। ये महान क्यों बना, इसके पीछे का कारण है Ashoka was the first ruler who tried to convey his message to the people through his inscriptions. वो लोगों तक मैसेज पहुंचा रहा था। उसको पता था कि मैं हर घर घर नहीं जा सकता हूं, मैं जहां पर भी जाऊंगा इमारतें बनाऊंगा और, और इमारतों के ऊपर मेरे मैसेज को छोड़ के जाऊंगा। और सबसे इंपॉर्टेंट भाषा थी उनकी प्राकृत लैंग्वेज, जो ब्राह्मी स्क्रिप्ट में थी। चलिए आगे बात करते हैं, क्या है ब्राह्मी स्क्रिप्ट। ये है ब्राह्मी स्क्रिप्ट। देखो, इंग्लिश का लेटर ए अलग अलग भाषा में, ये ब्राह्मी, ये हिंदी, ये बांग्ला, ये मलयालम, ये तमिल, ये है हमारी डाइवर्सिटी इंडिया की। सो, ब्राह्मी में लिखा जाता था, Brahmi it's kind of Sanskrit also, Prakrit also. चलिए आगे बात करने वाले हैं यहां पर अशोका के बारे में। Ashoka's inscriptions describing the battle of Kalinga. Kalinga के युद्ध के बारे में उसने पूरे पिलर के ऊपर, उसके बिल्डिंग के ऊपर छपवा दिया था, लिखवा दिया था परमानेंटली, जो आज भी है।
आप बोलोगे कहां पर है सर, तो मैं दिखाना चाहता हूं, ये रहा। देखिए ये लोग खड़े हैं सारनाथ के इस पिलर के ऊपर। इस पिलर के ऊपर काफी सारी चीजें इस तरीके से लिखी हुई है ब्राह्मी स्क्रिप्ट में, प्राकृत लैंग्वेज में, और इसको कन्वर्ट करके बाद में अलग-अलग भाषाओं में, हिंदी, गुजराती, इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है। बच्चों अगर आपको टाइम मिले जरूर सारनाथ जाना और इस ग्रेट किंग के बारे में और जानकारी लेकर आना। तो यहां पर कुछ चीज लिखी है, चलिए क्या कहते हैं हमारे king Ashok. While describing about his Kalinga war, Ashoka got this written on the stone inscription. Stone के ऊपर लिखवा दिया था। 8 years after becoming king, one conquered Kalinga, about one and a half lakh people. उसके 8 साल के बाद बाद की बात कर रहा हूं मैं, जब वो राजा बने थे। करीबन करीबन वन एंड हाफ, डेढ़ लाख लोग जेल जा चुके थे एंड 1 लाख लोग मर चुके थे। और ये सब सुनने के कारण किंग अशोक बहुत ही सैड हो चुके थे कि मैंने ये क्या किया, 1.5 लाख लोगों को बंदी बना के रखा है और 1 लाख लोगों को मार दिया, बहुत ही गलत हुआ मेरे से। People who love their relatives and friends and are gracious towards their slaves and dead are also killed in the war or they lose their loved ones. इन्होंने और भी लिखा है कि जिन लोगों ने अपनी जान गंवाई है, जिसके वो रिलेटिव्स थे, किसी के फ्रेंड, किसी की माता, किसी का पिता, किसी का भाई, किसी का पति जो मर चुका था वॉर में, मैं उनका दर्द समझ सकता हूं, वो बेचारे कैसे जी रहे हैं, वो भी आज मरना चाहते हैं क्योंकि अब उनके लिए कोई रहा ही नहीं इस लाइफ में जीने के लिए। सो, वो लिखते हैं कि I am regretting, मुझे बहुत ही पछतावा हो रहा है। Now I have decided to follow Dhamma. Dhamma मतलब धर्म, मैं धर्म को फॉलो करने वाला हूं and teach other people its principles. मैंने जितने को मारा है, जितना गलत काम किया है, उससे कई ज्यादा गुना अच्छा काम करना चाहता हूं और लोगों को कहना चाहता हूं कि प्लीज आप शांति का मार्ग अपनाएं। I believe that winning people's heart through Dhamma is better than forcefully winning people. बिल्कुल सत्य बात लिखी है। किसी का दिल जितना, किसी का हृदय जितना धर्म से अगर किसी को अच्छी बात कहकर उसका दिल जीता जाए, वो काफी ज्यादा अच्छी बात है। किसी को फोर्सफुली मतलब वॉर करके किसी का दिल जीतना, उससे अच्छी बात है कि सिंपली उसको समझा के उसका दिल जीत लिया जाए। I am carving this inscription as a message for the future. मैं भविष्य के लोगों को जानकारी देना चाहता हूं कि शायद मैं रहा या ना रहूं, पर मेरा मैसेज सदैव जीवित रहना चाहिए। So that after me, my son and even grandchildren do not think of including war, they should think about the ways in which they could spread Dhamma.
सो इन्होंने धम्मा मतलब धर्म को किस तरीके से प्रचार करना चाहिए वो भी लिखा, प्राकृत लैंग्वेज में लिखा, और प्राकृत लैंग्वेज का संस्कृत मीनिंग होता है धर्म। सो मैं बताना चाहता हूं आगे क्या हुआ, क्या लिखा उन्होंने। सो यहां पर एक सोचने वाली बात है, ऐसी कौन सी घटना हुई अशोका के लाइफ में आफ्टर कलिंगा वॉर के उसका जीवन ही बदल गया। सोचो बच्चों, और अपने दोस्तों को आंसर बताओ, अपने मम्मी पापा को आंसर बताओ, और आगे पढ़ो क्या लिखा है। Ashoka's inscription written in Prakrit language, कौन सी लैंग्वेज में? ये वाली भाषा में, प्राकृत लैंग्वेज में, has been found on the way to Damodar Kund. एक दामोदर कुंड है गिरनार जूनागढ़ में। कहां पर? गिरनार जूनागढ़ में। ये रही उनकी लैंग्वेज। गिरनार जूनागढ़ में एक तालाब है जिसका नाम है सुदर्शन तालाब। This article from King Mahakshatrapa Rudra Daman. This article gives detail about Sudarshan Lake. Pushpa Gupta ने जब गवर्नर बने थे तब इन्होंने राजकोट में, गुजरात में ये जब तालाब बनाया था उसके बारे में पूरी जानकारी लिखी हुई है। Was governor at the time of Mauryan king Chandragupta canals made for irrigation. Wow, उस जमाने में खेती करने के लिए ये सब चीजें बनाई गई थी। तो सोचो ये कितना बुद्धिमान किंग हुआ करता था Chandragupta. Who was the governor of the time of Ashoka के दौरान यवन राज के लिए Chandragupta ने कैनल्स बनाई थी, गवर्नर था अशोका के जमाने में। सो, आपको बच्चों क्या करना है, 6.2 वाला जो मैप है उसको स्टडी करना है और, और काफी सारी जानकारी को कलेक्ट करना है कि पूरे इंडिया में कहां कहां पर ऐसी चीजें हैं जहां पर अशोका अपनी छाप छोड़ के गया है, ऐसे लिख के गया है। आगे बढ़ते हुए आगे हम बात करने वाले हैं अशोका टीचर बन गए। एपोस्टल का मतलब होता है यहां पर प्रचारक, टीचर, लोगों को सिखाता है क्या। Ashoka travel to the Buddhist pilgrimages across the country. Wow, Buddhist के जितने भी टेम्पल्स थे, जैसी वो जगहें थी वहां पर बुद्धिज्म है, वहां पर वो गए, पूरे इंडिया में गए। He propagated Buddhism during his yatra. जहां पर भी वो गए लोगों को समझाते गए कि भैया आप बुद्धिज्म को फॉलो करो। Ashoka drew inspiration from teachings of Gautam Buddha. भगवान गौतम बुद्ध से इंस्पायर हुए अशोका द ग्रेट किंग, और उन्होंने फॉलो किया द पाथ ऑफ धम्मा, धर्म का प्रचार किया, लोगों को समझाया। He engraved inscriptions and pillars articles at various places. अलग-अलग जगहों पे बड़े-बड़े इंस्क्रिप्शंस, बिल्डिंग्स बनाई, पिलर बनाया और पिलर के ऊपर उनकी धम्मा पॉलिसी को छाप दिया। To solve the problems of the time, Ashoka set up a religious department. Religion में भी डिपार्टमेंट बना दिए। धम्मा महापात्र, एक धम्मा महापात्र को अपॉइंट किया गया, उस डिपार्टमेंट का हेड बना दिया उस बंदे को जो प्रोपगेट करता था Buddhism among the people and work to raise their moral standard, कि लोगों का जीवन ऊपर लाओ, लोगों को समझाओ, लोगों को इस धर्म के बारे में बताओ कि क्या करोगे आप, क्या करना चाहिए ताकि आपका जीवन और भी ऊपर आ जाए।
Ashoka ban hunting in his state to stop animal violence. कितना अच्छा स्टेप लिया, हंटिंग ही बंद करवा दिया, शिकार करना बंद, पूरे राज्य में कोई शिकार नहीं करेगा, शिकार करेगा तो उसको सजा दी जाएगी। किसी भी एनिमल को वायलेंस मतलब मारना नहीं है। He emphasized the promotions of the principle of love. उसने लोगों को सिखाया कि आप एक दूसरे को लव करो, कंपैशन करो, काइंडनेस दिखाओ, नॉन वायलेंट बनो, वर्च्यू बनो, मतलब प्रेम से रहो, ईर्ष्यालु मत बनो, दयालु बनो, झगड़ा मत करो। Along with the sermons some useful sayings, उसने कुछ सेइंग्स मतलब कहावत भी कही है लोगों को, उसने पिलर्स के ऊपर ही छपवा दिया। मैं आपको दिखाना चाहता हूं, ये रहे उसके मैसेजेस जो उन्होंने छपाए थे लोगों के लिए। ओबे योर पेरेंट्स, अपनी माँ बाप की आज्ञा का पालन करो। रिस्पेक्ट द एल्डर्स, बड़ों का आदर करो। Do not kill the animals, किसी एनिमल्स की हत्या मत करो। Spend as little as possible, जितना हो सके उतना कम खर्चो। सर्व द गुरु, अपने गुरु को लिए गुरु की सेवा करो। To be kind, to be kind to women and servants, अपने नौकरों को और वुमेन्स के साथ दया भावना से रहो। To give donations to Brahmins and monks, Brahmins साधु संत को खूब सारा डोनेशन दो, मतलब डोनेट करो, दान करो। और लास्ट में लिखा था respect and try to understand principles of other religions, दूसरे धर्मों को प्लीज रिस्पेक्ट दो, उनके प्रिंसिपल्स को समझने की शुरुआत करो, समझो। सो ये कुछ रूल्स थे जिनका ने पूरे वर्ल्ड को दिया, आज भी ये लोग फॉलो करते हैं। आइए आगे बात करते हैं जिसमें लिखा है in the year 251 BC Ashoka convenes third Buddhist conference. उन्होंने एक बुद्धिस्ट कॉन्फ्रेंस रखी थी मोगलीपुट्टा तिशिया में, जो उसे तिस्सा बोलते हैं, पाटलिपुत्र में है वो शहर। वहां पर उन्होंने मीटिंग रखी, जाहिर सभा रखी, और इसका ऑब्जेक्टिव, इसका पर्पस था to establish religious unity for removing religious differences. जो धर्म के आधार पर लोगों के अंदर डिफरेंसेस था उसको हटाना चाहते थे ये। Ashoka propagated Buddhism in India states of Kashmir, Gandhara, Chola, Pandya, Kerala. Wow, Buddhism का प्रचार इन्होंने कश्मीर से लेकर केरला तक किया। Emperor Ashoka sent missionary boards to Myanmar, Sri Lanka, Syria, Egypt, Macedonia etcetera. Wow, Ashoka ने Ashoka sent his son Mahendra and daughter Sanghamitra to Ceylon. कहां पर? अपने बेटे महेंद्र और बेटी संघमित्र को सिलोन भेजा। सिलोन मतलब श्रीलंका भेजा। टू प्रीच बुद्धिज्म, जाओ बेटे श्रीलंका में जाओ और अपने धर्म का प्रचार करो, लोगों को समझाओ। Thus, during his reign, Ashoka granted royalty to Buddhism. तो जो लोग बुद्धिज्म से फॉलो करते थे उसको रॉयल्टी मिलती थी। मतलब अल्टीमेटली इनका गोल था कि भाई आप लोग ये मारकूट वाली जिंदगी से बाहर आओ और एक शांति प्रिय जिंदगी को अपना लो।
In addition to preachings, Ashoka also performed public welfare work. देखो, अशोका का मेन काम इतना नहीं था कि लोगों का इतना समझाओ कि भाई बुद्धिज्म फॉलो करो, बुद्धिज्म फॉलो करो, नहीं। एज अ किंग अशोका ने अपनी पब्लिक के लिए काफी सारे अच्छे अच्छे काम भी किए। He arrange for treatment of human and animals. वो कभी भी किसी ह्यूमन और एनिमल्स के साथ गलत बर्ताव नहीं होने देता। ही गॉट वेल डग्स, कुएं खुदवाए, ट्रीज लगवाए, रोड्स बनवाए, रेस्ट रूम्स बनवाए, काफी सारी चीजें उन्होंने करी। Because of his qualities and deeds, Ashoka is regarded as one of the greatest rulers in the history. Emperor Ashoka died in 232 BC. He ruled for 36 years. Wow, superb. 36 years बच्चों। अब यहां पे क्या कहना चाहते हैं कि आज हम इसका नाम इतना महान राजा के तौर पे इसलिए ले रहे हैं क्योंकि उसकी गुड क्वालिटीज। पहले वो कैसा था और वो बाद में कितना परिवर्तन आ गया उसके अंदर। पहले वो एक राजा था जिसको सिर्फ राज्य के ऊपर राज करना था और लोगों को जीतना था। कलिंगा के वॉर के बाद हृदय परिवर्तन हो गया। जितने लोगों को मारा और बंदी बनाया उससे ज्यादा लोगों को उसने जिंदगी परिवर्तन लाया, वो भी अपने शहर में नहीं, पूरे इंडिया में, श्रीलंका में, बाकी सारे अदर अदर कंट्रीज में गए। इसीलिए वो ग्रेटेस्ट रूलर है हमारे हिस्ट्री के। उनकी मृत्यु 232 बीसी में हुई और सबसे ज्यादा Mauryan Age में अशोका ने राज किया 36 इयर्स, और ये बहुत ही बड़ी बात है बच्चों। कैसी लगी जानकारी आपको हमारे राजा अशोक के बारे में जानकर, मुझे प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। आगे मैं बात करने वाला हूं Mauryan Age में एडमिनिस्ट्रेशन वर्क कैसे चलता था। तो आपको पता होगा Chandragupta maurya के जमाने में बहुत ही बड़ा एम्पायर था, उनका राज्य बहुत ही बड़ा था और ये एक्सपांड किया अशोका ने और ज्यादा। Chandragupta ने तो पहले कॉन्कर किया, फिर अशोका ने तो उससे बहुत ही बढ़ा दिया। Chandragupta के जो चीफ मिनिस्टर थे कौन थे? विष्णुगुप्त चाणक्य, जिसे हम कौटिल्य के नाम से जानते हैं या तो चाणक्य के नाम से जानते हैं। उसने क्या किया, मौर्यन एम्पायर को तीन हिस्सों में डिवाइड कर दिया कि मौर्यन एम्पायर को अगर संभालना है, एडमिनिस्ट्रेशन करना है तो एक अच्छी सिस्टम चाहिए। तो एक सेंट्रल लेवल पे बना दिया सिस्टम, एक स्टेट लेवल पे मतलब प्रोविजनल, और दूसरा है लोकल लेवल। जैसे आज हम कहते हैं ना दिल्ली सेंट्रल, गुजरात स्टेट और वडोदरा रीजनल, तो वैसे ही उन्होंने अलग-अलग छोटी जगहों को रीजनल बना दिया, उससे बड़ी जगह को प्रोविजनल सिटी, और पूरे स्टेट को सेंट्रल में कन्वर्ट कर दिया कि भाई ये तीन जगहों को अलग-अलग लोग एडमिनिस्ट्रेशन करेंगे। ये सब बुद्धि थी चाणक्य की, कौटिल्य की। अब हम बात करने वाले हैं पहली system, the central administration system.
Emperor was at the centre, जो राजा होता है वो सेंटर पे बैठता है, एडमिनिस्ट्रेशन करता है, पूरे राज्य को, पूरे एम्पायर की देखरेख रखता है और गवर्न करता है। He was head of administrative, सारे एडमिनिस्ट्रेटिव का हेड कौन होता है? राजा, एम्परर। मिलिट्री का हो, एडमिनिस्ट्रेटिव का हो, जुडिशियल डिपार्टमेंट का हो, कोई भी डिपार्टमेंट का हेड मतलब राजा। His position was hereditary. Hereditary का मतलब है कि राजा का बेटा राजा बनता है, ये चलता आ रहा था पहले के जमाने में। Pataliputra and areas around it were under direct control of the emperor. Pataliputra और उसके आजू बाजू के कुछ जगह है direct under control of emperor के अंदर आती थी। He managed administration with the help of ministers and higher officials. Chanakya has told about 18 departments, और जिसमें से यहाँ पर छह हमें बताए गए हैं कौन से डिपार्टमेंट। सो, राजा भी लोगों की मदद लेता था, जैसे कि उनके अंदर भी कुछ ऑफिशियल्स और मिनिस्टर्स हुआ करते थे। उसमें से जो मेन था उनका चीफ वो था चाणक्य कौटिल्य, जिन्होंने 18 अलग अलग डिपार्टमेंट्स बनवाए थे, जिसमें से छह यहाँ पर है। एक है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, उसका हेड होता था। सो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का हेड को बोलते थे सीताध्यक्ष। फिर है मिलिट्री डिपार्टमेंट, सेनानी, उसके हेड को बोलते हैं। जुडिशियल डिपार्टमेंट के हेड को बोलते हैं प्रदेशात्री, बराबर है। उसके बाद है ट्रेड बिजनेस डिपार्टमेंट में पन्याध्यक्ष। सो एक और डिपार्टमेंट था उसे बोलते थे ऑफिस रिपोजिटरी, अक्ष पाताल डिपार्टमेंट, सो उसका जो हेड था महाक्ष पाताल। और लास्ट में है टैक्स कलेक्शन, मतलब रेवेन्यू डिपार्टमेंट, उसका जो हेड हुआ करता था वो था मुद्राध्यक्ष। अध्यक्ष बोलते पीछे अध्यक्ष लगाना है सबके पीछे, मुद्राध्यक्ष, सीताध्यक्ष, पन्याध्यक्ष। ओके, आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर बी के ऊपर। प्रोविजनल एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम कैसी थी उस जमाने में। ह्यूज मौर्यन एम्पायर को डिवाइड कर दिया था इनटू फाइव सेक्शंस, और सबको मतलब हेड था जो प्रोविंस का हेड, मतलब राज्य का जो हेड था वो गवर्नर हुआ करता था। Prince was appointed at this post, और एज अ गवर्नर के तौर पे राजकुमार को बिठाया जाता था और सिलेक्ट किया जाता था। Governor's task in the province was to maintain peace and security. राज्य में शांति और सिक्योरिटी बनाए रखने का काम राजकुमार का था। रेवेन्यू कलेक्ट करना, राजा से जो ऑर्डर आए उसका फॉलो करना, एंड कॉन्स्टेंटली एम्परर की बात समझना और जो जो एम्परर बोले वो सारी इवेंट्स को अपने राज्य में लागू कर देना। ये था पॉइंट नंबर टू। उसके बाद था पॉइंट नंबर थ्री, क्या है? रीजनल एडमिनिस्ट्रेशन। रीजनल मतलब एक जगह का एडमिनिस्ट्रेशन कि ये जगह का कौन करेगा, वडोदरा का, अहमदाबाद का, सूरत का। For the sake of administrative ease any province was divided into district, local and storage taluka. मतलब आज के जमाने में जब पता है जैसे वडोदरा डिस्ट्रिक्ट और वाघोडिया तालुका, इस तरीके से और भी छोटे छोटे डिपार्टमेंट्स एरियाज को डिवाइड कर दिए गए। जैसे डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर रखा गया उसे राजुक बोलते थे।
जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे काम करता था। Officer of province was called provincial gop. Gop मतलब पूरे राज्य के मेन ऑफिसर और डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर राजुक। द स्मॉलेस्ट यूनिट था वो था विलेज, और उस विलेज का जो हेड होता था ग्रामणी, बराबर है। ग्रामीणी use to run administration of the village. पूरे विलेज को क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, समस्याओं का प्रॉब्लम सोल्यूशन करना ग्रामणी का काम था। सो, इसमें भी विलेज के कुछ मेंबर्स हुआ करते थे जो इस मेन आदमी को सिलेक्ट करते थे। आगे ये चलिए बात करते हैं last topic of the chapter, successor of emperor Ashoka and fall of Mauryan empire. किस तरीके से अशोका के बाद राज्य किसने संभाला और इसका पतन कैसे हुआ, मतलब राज्य खत्म कैसे हो गया, मौर्यन एम्पायर खत्म कैसे हुआ। Regarding Emperor Ashoka's successors, we find different information in Brahmin, Jain and Buddhist text. अलग-अलग टेक्स्ट में भाई अलग-अलग जानकारी है। आइए चले जानते हैं उसी जानकारी को। According to the information given in Puranas, total 9 to 10 kings of Mauryan dynasty ruled. So total 137 years के लिए अकॉर्डिंग टू पुराणास 9 से 10 राजाओं ने राज किया। Taking advantage of the improvised rule of the last king of Mauryan dynasty. So कुछ नाम मैं यहां पर बताना चाहूंगा आपको। बृहद्रष्टा, हिज जनरल पुष्यमित्रा, जिसने किल कर लिया उसको, उसके बाद धीरे धीरे मिलिट्री ड्रिल को वॉच किया उसने, और 185 बीसी में पुष्यमित्र शुंगा ने शुंगा डायनेस्टी स्थापित कर ली। बोलो पुष्यमित्र ने किसको मार दिया? बृहद्रथा को मार दिया। बृहद्रथा को मार के उसने मिलिट्री की जानकारी लेके ये लोग कैसे चलाते हैं और अपनी मिलिट्री बना ली और उस राज्य के ऊपर कब्जा कर लिया मेन जगह पर, और उसने शुंग डायनेस्टी का स्थापित कर दी। और इस तरीके से मगध डायनेस्टी का जो थ्रोन शुंगा डायनेस्टी ने ले लिया और इसी तरीके से मौर्यन डायनेस्टी का समाप्त हो गया। किसके कारण? So finally Ashoka the great, उसका जो मौर्यन एम्पायर था वो चला गया अब शुंगा डायनेस्टी के हाथ में, बिकॉज ऑफ पुष्यमित्र शुंगा के कारण, जिसने लास्ट बृहदत्ता को मार दिया और मौर्यन डायनेस्टी को अपने कब्जे में कर लिया। तो ये हो गया the end of the lesson. Hope आपको आज mauryan age के बारे में खूब सारी और खूब इंफॉर्मेशन मिली होगी। कैसा लगा आपको ये वीडियो प्लीज बताइए हमें। प्लीज अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने क्लासमेट्स को और काफी सारे क्लास 6 के बच्चों को। साथ ही में अगर आप नए हो, पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को और इस बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि फ्यूचर में जितनी भी हमारी वीडियोस अपलोड होगी सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में। Till then bye, good day.